लेकिन अब पता चला कि इस अमर प्रेम कथा का एक तीसरा एंगल भी है यह त्रिकोणिया अमर प्रेम कथा है और उस तीसरे एंगल में अडानी जी शामिल है तो यह प्रेम कथा बड़ी प्रगार है यह प्रेम वाकई में सिर चड़ कर बोल रहा है और इस महबबत का जो तीसरा एंगल है उस प्रेम कथा का वो अडानी जी स्वाम है नवस्कार आप देख रही है नेक्स्ट नाई न्यूस पॉलिटिकल वाइट और आपके साथ मैं हूं करांति से कॉंग्रिस नेता सुप्रिया श्रीनेत इन देनों काफी ज्यादा चर्चा में हैं क्योंकि उनके नाम की चर्चा जो है वो लगतार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जोड़ करके देखा जा रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को ले करके सुप्रिया श्रीनेत एक के बाद एक बड़े बयान देती है जिसके बाद उनका बयान जो है वो सूशल मीरिया पर वारल होने लग जाता है और हर कोई जो है सुप्रिया शुरीनेत की बातों से प्रभावित होता हुआ भी नज़र आ रहा है एक बार फिर से सुप्रिया ने प्रिधार मंत्री नरेंद्र मोधी के खिलाफ जो है अपना मूर्चा खोल दिया है और अपनी तरफ से बयान बाजी शुरू कर दिये बीते दिन उन्होंने एक शब्द का प्रियोग किया था प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी को ले करके और वो था प्यार शब्द का प्रियोग प्यार शब्द यानिकी मोधी अडानी में जो प्यार है उसको ले करके उन्होंने बड़ी बात कई थी अब एक बार फिर से जो है सुप्रियाश्रीनेत ने एक बार फिर प्यार प्यार करके प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को ले करके निशाने पड़ लिया है क्या कुछ कह रही थी सुप्रियाश्रीनेत सुनिए सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगी कि हमें लगता था कि प्राधान मंत्री मोदी जी का ही चीनी प्रेम सिर चड़ कर बोल रहा है और इसलिए चीनी ध्रिष्टता कर रहा है लेकिन अब पता चला कि इस अमर प्रेम कथा का एक तीसरा एंगल भी है तो यह प्रेम कथा बड़ी प्रगार है यह प्रेम वाकई में सिर चड़ कर बोल रहा है और इस महबत का जो तीसरा एंगल है उस प्रेम कथा का वो अड़ानी जी स्वायम है एक लाइन मुझे याद आती है कोई बड़ा पुराना गाना है जो भी तेरा प्यारा हो मेरे दिल का तारा हो मेरे सिर का ताज मेरी अखियों का तारा हो और यही होता हुआ दिख रहा है हम एक कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं और उस कंपनी का नाम है PMC Infrastructure Limited नाम की एक कंपनी है वो पूरी तरह से उस पर मालिकाना हक वो पूरी तरह से ओन्ड एक चाइनीज नाशनल एक चीनी व्यक्ति उसका ओनर है उसका मालिक है उस कंपनी का नाम है PMC Infrastructure Limited प्रोजेक्स डेवलपिंग करते हैं यह यह चीनी नाशनल इसके मालिक है लेकिन यह अडानी जी का सारा काम करते हैं सारे Infrastructure प्रोजेक्स में यह सब कॉंट्राक्टर हैं अडानी जी के और संबंद इतना गहरा है इस चीनी कंपनी से कि इनका ओपरेशन जो है वो अडानी जी के ही अड्रेस से होता है सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगी कि हमें लगता था कि प्राधान मंत्री मोदी जी का ही चीनी प्रेम सिर्चड़कर बोल रहा है और इसलिए चीनी यह ध्रिष्टता कर रहा है लेकिन अब पता चला कि इस अमर प्रेम कथा का एक तीसरा एंगल भी है यह त्रिकोणी अमर प्रेम कथा है और उस तीसरे एंगल में अडानी जी शामिल है तो यह प्रेम कथा बड़ी प्रगार है यह प्रेम वाकई में सिर्चड़कर बोल रहा है और इस महबबत का जो तीसरा एंगल है उस प्रेम कथा का वो अडानी जी स्वायम है एक लाइन मुझे याद आती है कोई बड़ा पुराना गाना है जो भी तेरा प्यारा हो मेरे दिल का तारा हो मेरे सिर का ताज मेरी अखियों का तारा हो और यही होता हुआ दिख रहा है हम एक कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं और उस कंपनी का नाम है PMC Infrastructure Limited PMC Infrastructure Limited नाम की एक कंपनी है वो पूरी तरह से उस पर मालिकाना हक वो पूरी तरह से ओन्ड एक चाइनीज नाशनल एक चीनी व्यक्ती उसका ओनर है उसका मालिक है उस कंपनी का नाम है PMC Infrastructure Limited प्रोजेक्स डेवलपिंग करते हैं यह यह चीनी नाशनलिसके मालिक हैं लेकिन यह अडानी जी का सारा काम करते हैं सारे Infrastructure प्रोजेक्स में यह सब कॉंट्राक्टर हैं अडानी जी के और संबंद इतना गहरा है इस चीनी कंपनी से कि इनका ओप्रेशन जो है वो अडानी जी के ही अड्रेस से होता है हम यहाँ पर एक agreement भी लेकर आएं अडानी जी के ही office premises से इनका ओप्रेशन भी होता है यह चीनी नाशनल की मैं बात कर रही हूँ इस चीनी नाशनल के मालिक जो है वो चांग चियन टिंग है चांग चियन टिंग इनको मौरिस चांग के नाम से भी जाना जाता है यह चांग चूंग लिंग के पुत्र है और चांग चूंग लिंग जो है वो तमाम अडानी कंपनियों में डिरेक्टर है और गौतम अडानी जी के भाई विनोध अडानी जी के अभिन्न मित्र और सहयोगी है व्यापारिक पार्टनर है तो एक चीनी कंपनी है जिसका हमने आपको नाम बताया चांग चूंग टिंग उसके मालिक है ये इनकी तस्वीर है ये मौरिस चिंग के नाम से भी जाने जाते हैं ये पीएमसी के ओनर है इनका पीएमसी पर मालीकाना हक है पीएमसी तमाम इंफरास्ट्रक्चर प्रॉजेक्स करती है मैं कुछ प्रॉजेक्स के नाम देश हित में आपके सामने रख देती हूँ रखने से पहले मुझे लगा एक दो पिक्चरे और दिखा दी जाए ये अडानी जी चिर परचित अंदाज में मुस्कुराते हुए प्रेम कथा प्रेम संबंद निबाते हुए उस चीनी फर्म के मालिक के साथ खड़े आपको नजर आते हैं और ये नक्षो कदम पर तो साहब के ही चल रहे हैं जो जूले जूलते हैं पिंगे बढ़ाते हैं साबर मती के तट पर मोधी जी की अमर प्रेम कथा का एक चेहरा ये भी है जब वो नारियल पानी पीते हैं महाबनली पुरम में शेहनाई सुनते वेश्ट्री और अंगवस्त्रम के साथ ये देखिए तो यही प्रेम कथा का त्रिकोड ये अंगल जो है वो अटानी जी निभार है सुप्रिया शुरियत का आपने ये बयान सुना उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी आई है तो आगे लाइक शेर कमेंट करना बिल्कुल भी न भूले और तबाम ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रिए नेक्स नाइन नियोस पॉलिटिकल बाइट सुना वाइट्स